अस्सलाम आलेकुम तोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गाड़ी का जो पाठ होता है उसे अर्वी में क्या कहा जाता है मैं आपको जरूरत का जो पाठ है उसी के बारें बताऊंगा तो चलो वीडियो को सुरू करता हूँ सबसे पहले मैं आपको टायर दिखाऊंगा ये क्या है टायर टायर को अर्वी में कहते हैं कभर टायर को अर्वी में कहते हैं कभर ये आगे का टायर है देख रहे हैं आगे का टायर है ये आगे के टायर को कहते हैं कभर अजला कभर अजला यह आगे का टायर है, पीछे का टायर है, पीछे के टायर को अर्वी में कहते हैं कभर खल्फी, कभर खल्फी, यह क्या है, यह गाड़ी का दर्वाजा है, गाड़ी का गेट है, ठीक, यह है गाड़ी का गेट, गाड़ी के गेट को अर्वी में कहते हैं बाब सयारा, बाब सया ये क्या है ये है मीरर मीरर कहते है ना गाड़ी का मीरर मीरर को अर्भी में कहते हैं मिराया मीरर को अर्भी में कहते हैं मिराया ये क्या है खिर्खी देख रहे हैं ये खिर्खी है ये खिर्खी है ठीक है बिंडो बिंडो कहते हैं खिर्खी कहते हैं खिर्खी बिंडो को अर्बी में कहते हैं द्रीसा और ये क्या है कांच ग्लास को अर्बी में कहते हैं गिजाज या तो फिर जुजाज कह सकते हैं जुजाज गिजाज ठीक है ये क्या है बोनट ये जो है बोनट बोनट को अर्बी में कहते हैं कुबूत ये बोनट है बोनट को अर्बी में कहते हैं कुबूत जैसे कि अगर आपको कोई बोलेगा कि बोनट खोलो बोलता है ना बोनट खोलो तो अर्बी में बोलेगा इफ्ता कुबूत इफ्ता कुबूत बोनट खोलो इफ्ता कुबूत ठीक है तो ये बोनट है ये क्या है गाड़ी का बैटरी गाड़ी के बैटरी को अर्वी में कहते हैं बत्तरिया सयारा ठीक है और जो चार्ज करने वाला वायर होता है यहां पर लगा करके चार्ज करते हैं यहां पर लगाते हैं और यहां पर ल चांस आपका बैटरी उतर जाता है तो दूसरे गाड़ी से connection लेकर हम बैटरी को charge करते हैं तो उसको बोलते हैं इस ट्राक इस ट्राक यह क्या है headlight हेड लाइट है ना हेड लाइट को अर्वी में कहते हैं नूर इसके आपको बोलेगा कि लाइट चालू करो लाइट चालू करो अर्वी में बोलेगा सगल नूर कहा जाता है और लाइट चालू करने के लिए अगर कोई कहता है तो अर्वी में बोलेगा सगल नूर ये क्या है वाइपर वाइपर है न वाइपर को अर्वी में कहा जाता है मस्सा सब्बाक अमामील मस्सा सब्बाक अमामील वाइपर को अर्वी में कहा जाता है मस्सा, सब्बाक, अमामिल ये क्या है गाड़ी का डिग्गी गाड़ी के डिग्गी को अर्वी में कहते हैं संता सयारा संता सयारा संता या तो बाब खल्फिया बाब खल्फिया भी कहते हैं जैसे कि पीछे का दरवाजा गाड़ी के पीछी का दरवाजा को बोलेंगे बाब खल्फिया ये क्या है गाड़ी का हैंडल गाड़ी के हैंडल को अर्वी में कहते हैं मिक बद ये हैंडल है हैंडल को अर्वी में कहते हैं मिक बद ये क्या है गाड़ी का इस्टेरिंग गाड़ी का इस्टेरिंग है ना गाड़ी के इस्टेरिंग को अर्वी में कहते हैं दरक्सन गाड़ी के इस्टेरिंग को अर्वी में कहते हैं दरक्सन और ये है इंडिकेटर जैसे कि इसको हम राइट करेंगे left करेंगे तो हमारा indicator जलने लगता है तो इसको कहते हैं इसारा अरवी में इसको कहते हैं इसारा indicator अरवी में कहते हैं इसारा ठीक है और ये है AC ठीक है AC है, यहाँ पर AC है और यहाँ पर भी AC है तो AC को अरवी में कहते हैं मुकेफ AC को अर्वी में कहते हैं मुकेफ और ये है मिराया मिराया जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं मीरर अर्वी में इसे मिराया कहते हैं मिराया एकसीलेटर ये है एकसीलेटर एकसीलेटर को अर्वी में कहते हैं दवास तस्रिया दव्वास, तस्रिया, एक्सीलेटर को अर्वी में कहते हैं, दव्वास, तस्रिया यह है ब्रेक, ब्रेक को अर्वी में कहते हैं, फर्मला, फर्मला, ब्रेक गाड़ी का जो ब्रेक होता है, ब्रेक को अर्वी में कहते हैं, फर्मला, फर्मला ये है handbrake, देख रहे हैं, ये है handbrake, handbrake को अर्बी में कहते हैं फरमला यद, फरमला मतलब break, यद मतलब हात, ठीक है hand, handbrake को अर्बी में कहते हैं फरमला यद, और ये है sitbuilt, ठीक है सीट बेल्ट को अरवी में कहते हैं हिजाम डाली का बंपर गारी का बंपर होता है ना गाड़ी के बंपर को अर्भी में कहते हैं मस्दम गाड़ी का जो बंपर होता है यह देखिए यह सब बंपर है बंपर है ना प्लास्टिक का जो बंपर है नीचे लगा हुआ है तो बंपर को अर्वी में कहते हैं मस्दम, गाड़ी का नंबर प्लेट, गाड़ी का जो नंबर प्लेट होता है, गाड़ी के नंबर प्लेट को अर्वी में कहते हैं सैयारा लोहा रगम, सैयारा लोहा रगम गारी का नमबर प्लेट सैयारा लोहा रगम जो नमबर प्लेट होता है इसे लोहा कहते है नमबर को नमबर जो होता है उसे रगम कहते हैं जो प्लेट होता है उसे लोहा कहते हैं ठीक है गारी का जो नमबर होता है कोई भी नमबर हो मुबाइल नमबर हो गाड़ी का नमबर हो नमबर को रगम कहते हैं और जो प्लेट होता है बोड होता है बोड को अरभी में लोहा कहते हैं ठीक है तो मैंने आपको बता दिया जो गाड़ी का पार्ट है आज का वीडियो यही पर एंड करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा, मिलते हैं कि शिने के वीडियो में तक लिए अपना ख्यार लखिएगा, अलाह अपीस